नमस्कार दोस्तों 2013 से 2015 यानी पाँच साल की रिपोर्ट की बात करें indian army की तो गुजरात से टोटल चार लाख गुजरातियों ने indian army joining के लिए फॉर्म भरा था। लेकिन इसमें से सिर्फ़ अप्रोक्सीमेटली सात हज़ार लोग ही सेलेक्ट हो पाए। अब ये जो मैप आप देख रहे हैं, जिसमें 10 लाख की पॉपुलेशन में किस स्टेट से कितने लोग आर्मी के लिए सेलेक्ट हुए, वो बताया है, जिसमें गुजरात से 16 जबकि नेपाल से 22 लोग सेलेक्ट हुए। और आप जान के हैरान हो जाओगे कि नेपाल की पॉपुलेशन गुजरात की पॉपुलेशन से आधी है। बेशक आर्मी में गुजरात स्टेट से बहुत ही कम लोग indian army ज्वाइन करते हैं और indian army में सेवा देते हैं, जिसके कारण बहुत से पॉलिटिशियन ने इस पर एजेंडे भी शुरू कर दिए थे।
यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश, दक्षिण भारत के बहुत सारे शहीद हुए हैं। बताओ गुजरात का कोई एक भी जवान शहीद हुआ हो तो बताओ।
साथ ही कई लोगों ने तो यहाँ तक कह दिया था कि India में पंजाब रेजिमेंट है, जाट रेजिमेंट है, गोरखा रेजिमेंट है, लेकिन गुजरात रेजिमेंट क्यों नहीं है?
18 mechanized infantry.
और क्यों गुजरात एक ऐसा स्टेट है जिससे बेहद कम लोग indian army ज्वाइन करते हैं? साथ ही आज हम जानेंगे कि आखिर क्यों indian army में गुजरात रेजिमेंट नहीं है, इसकी पूरी हिस्ट्री जानेंगे इस वीडियो में। नो वॉर हिस्ट्री आपने किताबों में बहुत से वॉर और राजाओं के बारे में पढ़ा होगा, लेकिन क्या आपने गुजरात की कोई वॉर हिस्ट्री के बारे में पढ़ा? बेशक इसका जवाब ना है, क्योंकि पहले समय से ही गुजरात की कोई भी वॉर हिस्ट्री नहीं रही। जब अंग्रेज़ों के खिलाफ इंडिया में अठारह सौ सत्तावन का वॉर हुआ था, तब भी गुजरात से बहुत कम ही लोगों ने अठारह सौ सत्तावन के वॉर में पार्टिसिपेट किया था और ब्रिटिश आर्मी में भी गुजरात के लोगों का बेहद ही कम योगदान था। लेकिन अब एक नज़र आप डालें पंजाब स्टेट पर, जहाँ से सबसे ज़्यादा लोग indian army में ज्वाइन होते हैं, जिसके पीछे का कारण है पंजाब की वॉर हिस्ट्री। पंजाब के राजा रंजीत सिंह, जिन्होंने खुद के दम पर एक आर्मी बिल्ड कर दी थी। साथ ही इंडिया के अठारह सौ सत्तावन वॉर से लेकर अब तक के सभी वॉर में पंजाब से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करते हैं। यही कारण है कि पंजाब से सबसे ज़्यादा कैंडिडेट्स आर्मी में ज्वाइन होते हैं और गुजरात की स्पेशल वॉर हिस्ट्री ना होने के कारण गुजरात में लोगों को indian army में ज्वाइन होने का मोटिवेशन नहीं मिल पाता है। इसके कारण ज़्यादा लोग indian army में ज्वाइन नहीं होते हैं गुजरात से। बिजनेस माइंड, हम सबको पता है कि गुजरात इंडिया का मोस्ट मैन्युफैक्चरिंग स्टेट है, जिसमें टेक्सटाइल मार्केट से लेके डायमंड प्रोडक्शन तक के मार्केट है, जिसके कारण ये इकोनॉमिकली भारत के जीडीपी में बहुत ही हेल्प करता है। यही दूसरा कारण है जिसके वजह से ज़्यादा गुजरात के लोग indian army में ज्वाइन नहीं होते हैं, क्योंकि गुजरात में एम्प्लॉयमेंट के साथ ही बिजनेस के बहुत ही अपॉर्चुनिटी है, जिसके कारण लोग यहाँ के बिजनेस माइंड के होते हैं और वो बिजनेस करना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं सिवाय इसके आर्मी में ज्वाइन करने के। यही दूसरा कारण है जिसके कारण गुजरात के लोग ज़्यादातर indian army में ज्वाइन नहीं होते हैं। अब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि आखिर गुजरात रेजिमेंट क्यों नहीं है, तो इसका जवाब ये है कि हमारे indian army में जितने भी रेजिमेंट हैं वो सब ब्रिटिश गवर्नमेंट यानी अंग्रेजों के द्वारा बनाए गए थे। और अंग्रेजों ने गुजरात रेजिमेंट इसलिए नहीं बनाया क्योंकि उस समय गुजरात बहुत से टुकड़ों में बटा हुआ था। साथ ही ब्रिटिश आर्मी में ज़्यादा गुजरात का पार्टिसिपेट ना होने के कारण गुजरात रेजिमेंट को नहीं बनाया गया। लेकिन आज़ादी के बाद गुजरात रेजिमेंट बनाए जाने की मांग जब उठी तब इस मांग को खारिज कर दिया गया, क्योंकि आज़ादी के बाद से आर्मी में ये डिसाइड किया गया था कि आर्मी को रेजिमेंट बनाकर डिवाइड नहीं किया जाएगा।
Kumaon Regiment is the highest decorated regiment in Indian Army.
सिर्फ गुजरात ही नहीं, बहुत से और जातियों के लिए भी ऐसे ही रेजिमेंट बनाने की मांग उठी थी, भले ही गुजरात से बहुत कम indian army में ज्वाइन होते हैं, लेकिन गुजरात इकोनॉमिकली महाराष्ट्र के बाद दूसरा स्टेट ऐसा है जो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है भारत की जीडीपी पे, और ये इकोनॉमिकली भारत को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और सब्सक्राइब फॉर मोर।
एक्सट्रीम से सलामी मंच।